हेलो हेलो डियर स्टूडेंट्स, अभी हम कर रहे हैं r s aggarwal जी की 9th Class Math की बुक है, एक्सरसाइज है seven C, lines and angles chapter का नाम है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है इस एक्सरसाइज सेवन सी का। इन द गिवन फिगर जो आपके सामने है, A B parallel to C D, ये ए बी है, ये सी डी है, ये दोनों पैरेलल दे रखी है। Find the value of x, हमें एक्स की वैल्यू को पता करना है, ठीक है। साथ साथ फिगर में ये एंगल 85 डिग्री गिवन है और ये एंगल एक 115 गिवन है। क्लियर है? तो कैसे होगा ये? तो इसके अंदर हम एक तो कोरस्पॉन्डिंग एंगल की प्रॉपर्टी का इस्तेमाल करेंगे लाइंस का, फिर एक लीनियर पेयर का इस्तेमाल करेंगे यहाँ पर, और फिर ट्रायंगल की एक्सटीरियर एंगल प्रॉपर्टी का इस्तेमाल करेंगे। अभी जैसे आप करेंगे तो आपको समझ में आएगा कि ये किस प्रकार से सब होगा। तो सॉल्यूशन करते हैं, देखिए समझिए। अब ये दोनों की दोनों पैरेलल है, ये ट्रांसवर्सल है, इस वजह से ये एंगल हमें मिल जाएगा। इसे मैं नाम दूं वन, इसको नाम दिया टू, ठीक है। तो लिखेंगे कि A B parallel to C D in the diagram, जो भी ये डायग्राम दे रखा है, फिगर दे रखी है, ठीक है। A B parallel to C D, ये दोनों पैरेलल है, पी क्यू ट्रांसवर्सल है, ओके, क्योंकि पी क्यू ए बी और सी डी को दो अलग अलग पॉइंटों पे काट रही है, ठीक। तो इस वजह से क्या होगा, ये दोनों के दोनों Angles बराबर होंगे। अगर इसको आप समझें कि जैसे मैं इसके हिसाब से समझा देता हूँ कि ये दोनों पैरेलल हो गई, ये हुई ट्रांसवर्सल, तो जो ये वाला एंगल है वो इस वाले एंगल के बराबर होता है, है ना। ये किसी प्रकार से भी हो सकता है। तो अभी फ़िलहाल हमारे पास ऐसा केस है। आ, तो फिर हम लिखेंगे angle two is equal to angle one equal to eighty five degree, कारण कोरस्पॉन्डिंग Angles. तो ये एंगल हमें मिल गया। अब हम ये वाला एंगल निकालेंगे। इसको मैं नाम देता हूँ थ्री, इसको नाम दिया फोर, मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है।
नहीं ये तो है एच, <laughs> यहाँ फोर मैं लिख देता हूँ। ओके, तो फिर बिकॉज यहाँ लिखेंगे कि ये लाइन है, because C D is a line segment है, C D is a line segment. जो फिगर है उसमें ये बस एरो दिखा रखी है, मतलब ये रेज है। तो अभी मैं सी डी को लाइन सेगमेंट के तरीके से ले रहा हूँ, लाइन सेगमेंट है। तो यहाँ जो एच पर, एच पॉइंट के ऊपर ये दोनों एंगल बन रहे हैं, angle three plus angle four, angle three plus angle four is equal to होगा वन हंड्रेड एटी डिग्री। इसे हम नाम देंगे, का-, कारण होगा ये लीनियर पेयर की वजह से, ये लीनियर पेयर बना रहे हैं। तो इन दोनों का जोड़ वन हंड्रेड एटी डिग्री होगा। ऐसा कोई भी केस हो तो जैसे मैं यहाँ पर एक ये लाइन सेगमेंट ड्रॉ कर दिया मैंने और एक ये रे यहाँ से निकाल दी, तो इन दोनों का जोड़ जो होगा वो होगा one hundred eighty degree linear pair. Clear है? तो इन दोनों का जोड़ वन एटी डिग्री हुआ। एंगल थ्री हमारे पास नहीं है, लेकिन एंगल फोर है वो वन हंड्रेड फिफ्टीन डिग्री है। तो इम्प्लाइज दैट एंगल थ्री की वैल्यू कितनी हो जाएगी, वन एट्टी डिग्री माइनस में वन हंड्रेड फिफ्टीन, ये प्लस का है उधर जाकर माइनस का हो जाएगा। माइनस करने पर हमें मिलता है ten minus five five, seven बचा, seven minus one six, sixty five degree आया है। क्लियर है? कॉलम मेथड से आप इसे माइनस करके देखिए, टेन माइनस फाइव फाइव, ये सेवन बच गया था, seven minus one six, sixty five. Angle three की वैल्यू सिक्सटी फाइव आ गई। अब क्योंकि अगर मैं यहाँ पर ड्रॉ करके बताऊँ आपको, ये एक ट्रायंगल हो गया, तो मैं किसी एक लाइन को आगे बढ़ा देता हूँ। मैंने इसको आगे बढ़ा दिया, दूसरी लाइन के साथ ये एक एंगल बना रहा है दूसरी साइड के साथ में, एक साइड को आगे बढ़ाया और एक साइड ये हो गई, एक साइड को आगे बढ़ाई हुई के साथ ये एंगल बना रहा है, ये एक्सटीरियर एंगल है। ये अंदर के इस एंगल को छोड़कर जो दो एंगल बच गए, इन दोनों के जोड़ के बराबर है angle three, angle three angle one plus angle two के बराबर है। तो वैसे ही ये केस कैसा हो गया, ये कोई केस कुछ ऐसा हो गया कि जैसे मैंने ये ऐसे ड्रॉ करी, ये ऐसे ड्रॉ करी, ठीक है, और इसको ऐसे ड्रॉ कर दिया, तो जो ये वाला एंगल बन रहा है, ये वाला एंगल इन दोनों एंगलों के जोड़ के बराबर हुआ। क्लियर है? ये वाला एंगल इन दोनों एंगलों के जोड़ के बराबर हो गया।
ठीक, अब एंगल थ्री, एंगल टू है, हम निकाल लेंगे। In triangle H G Q by exterior angle property, exterior angle property से एंगल टू बराबर होगा एंगल थ्री प्लस जो ये एक्स डिग्री है इसके। एंगल टू की वैल्यू हमारे पास है, हमने निकाली 85 डिग्री। एंगल थ्री की वैल्यू हमने यहाँ निकाली 65 डिग्री प्लस एक्स डिग्री। तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, डिग्री नहीं लगाते एक बार, 65 लेफ्ट में गया, इक्वल के लेफ्ट में जाएगा, इसका निशान पलट गया। आपको मिलता है 85 में से 65 को माइनस करते हैं तो 20 मिलता है, ठीक है ना, 20 डिग्री। तो ये जो वैल्यू आई है ये 20 डिग्री की हो गई। Is that clear? X की वैल्यू 20 डिग्री आई है। तो एक बार दोबारा से मैं आपको अच्छे से बता देता हूँ। ये दोनों पैरेलल है, ये एंगल 85 डिग्री है तो ये भी 85 होगा, ये मिल गया। ये 115 है तो लीनियर पेयर की वजह से हम इन दोनों का जोड़ 180 डिग्री होगा, तो एंगल थ्री की वैल्यू आ गई, वो 65 है। एंगल टू इन दोनों के जोड़ के बराबर होगा एक्सटीरियर एंगल प्रॉपर्टी की वजह से, जिसकी वजह से हमने linear equation in one variable यहाँ पर भी बनी है। और फिर हमें क्या मिल गया, हमें x की वैल्यू इस प्रकार से मिल गई 20 डिग्री। होप सो आपको अच्छे से सारा समझ में आ गया है। अब आपने क्या करना है, आपने करना वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब अगर अब तक नहीं किया तो प्लीज़ कर दीजिए, और अगर कर दिया तो थैंक यू वेरी मच। इससे मुझे मोटिवेशन मिलेगा और मैं आपके लिए ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोज़ अपलोड करूँगा। शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ ताकि वो भी इससे फायदा ले। इसके कमेंट कीजिए अगर आप कुछ पूछना चाहते हैं, कुछ कहना चाहते हैं। बेल आइकन के बटन को दबाना मत भूलिएगा, साथ साथ ऑल पर भी क्लिक कर दीजिएगा ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट मिलते रहे। तो thank you students for watching और on video in the next video में, जिसमें हम करेंगे next solution. Always have a great time, bye.